नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का यह जो वीडियो है आपके आने वाले यूपी के जितने भी एग्जाम्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे उत्तर प्रदेश के सभी कैबिनेट मिनिस्टर्स को। इसके अलावा हम देखेंगे उत्तर प्रदेश के जितने भी इम्पोर्टेंट संगठन और संस्थान हैं उनके प्रमुख कौन हैं, उनको भी हम एक ही वीडियो में कवर करेंगे। यह वीडियो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एकदम लेटेस्ट अपडेट के साथ जो है इसमें डेटा को सम्मिलित किया गया है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कैबिनेट मंत्रियों की उत्तर प्रदेश के। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले योगी आदित्यनाथ जी से। वर्तमान में ये हमारे मुख्यमंत्री हैं। इनके पास कौन-कौन सा विभाग है आइए देख लेते हैं। यहाँ से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो योगी आदित्यनाथ जी के पास कौन-कौन सा विभाग है? नियुक्ति हो गया, कार्मिक हो गया, गृह हो गया, सतर्कता हो गया, आवास एवं शहरी नियोजन हो गया, राजस्व हो गया, इसके बाद खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन हो गया, भूतत्व एवं खनिकर्म हो गया, राज्य कर एवं निबंधन हो गया, सामान्य प्रशासन हो गया, इसके बाद सचिवालय प्रशासन हो गया, नियोजन हो गया, इसके बाद और नियोजन के बाद आपका राज्य संपत्ति हो गया, प्रशासनिक सुधार हो गया, प्रशासनिक सुधार के बाद आपका आ जाएगा कार्यक्रम कार्यान्वयन हो गया, और इसके बाद लोक सेवा प्रबंधन और किराया नियंत्रण हो गया, इसे भी आप याद कर लीजिएगा। लोक सेवा प्रबंधन किराया नियंत्रण भी इन्हीं के अंतर्गत आता है, योगी आदित्य आदित्यनाथ के अंतर्गत। इसके अलावा प्रोटोकॉल हो गया, इसके बाद सैनिक कल्याण एवं प्रांतीय रक्षक दल हो गया, इसके बाद नागरिक उड्डयन हो गया, न्याय एवं विधायी विभाग हो गया तथा वे सभी विभाग जो किसी अन्य मंत्री को आवंटित नहीं हुए हैं ये योगी आदित्यनाथ जी के पास हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद आपको पता होगा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के दो उप मुख्यमंत्री हैं और पहले आपके हैं श्री केशव प्रसाद मौर्य जी, ये उप मुख्यमंत्री हैं और इसके अलावा ब्रजेश पाठक भी आपके उप मुख्यमंत्री हैं। तो इनके पास कौन-कौन सा विभाग है आइए देख लेते हैं। तो केशव प्रसाद मौर्य की अगर हम बात करें तो ग्राम्य विकास एवं समग्र ग्राम विकास हो गया, इसके बाद ग्रामीण अभियंत्रण हो गया, खाद्य प्रसंस्करण हो गया, मनोरंजन कर एवं सार्वजनिक उद्यम हो गया तथा राष्ट्रीय एकीकरण हो गया। ये सभी इंपॉर्टेंट जो आपके विभाग हैं ये आपके केशव प्रसाद मौर्य के पास हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद हमारे जो दूसरे उप उप मुख्यमंत्री हैं और ब्रजेश पाठक, इनकी बात करें तो चिकित्सा शिक्षा हो गया, इसके बाद चिकित्सा एवं स्वास्थ्य हो गया, परिवार कल्याण एवं मातृ परिवार कल्याण तथा मातृ एवं शिशु कल्याण, ये इंपॉर्टेंट विभाग आपको मिलेंगे श्री ब्रजेश पाठक के पास, तथा ब्रजेश पाठक भी हमारे उप मुख्यमंत्री हैं। तो यहाँ पे हमने सीएम और हमारे जो दो डिप्टी सीएम हैं उनके बारे में हमने बात कर लिया है। अब आइए और इम्पोर्टेंट कैबिनेट मिनिस्टर्स की बात कर लेते हैं। तो सुरेश कुमार खन्ना के पास कौन सा आपका विभाग है? तो वित्त एवं संसदीय कार्य मंत्री आपके हैं सुरेश कुमार खन्ना, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। सूर्य प्रताप शाही जो हैं कृषि, कृषि शिक्षा एवं कृषि अनुसंधान मंत्री हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है सूर्य प्रसाद शाही। <clears throat> इसके बाद जल शक्ति एवं बाढ़ नियंत्रण मंत्री आपके कौन हैं? तो श्री स्वतंत्र देव सिंह जो आपके हैं ये आपके जल शक्ति एवं बाढ़ नियंत्रण मंत्री हैं। श्रीमती बेबी रानी मौर्य के पास कौन सा मंत्रालय है? तो महिला कल्याण, बाल विकास एवं पुष्टाहार मंत्रालय आपको मिलेगा श्रीमती बेबी रानी मौर्य के पास, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। लक्ष्मी नारायण चौधरी, इनके पास कौन सा मंत्रालय है? तो गन्ना विकास एवं चीनी मिलें जो आपके विभाग हैं ये आपको मिलेंगे किसके पास? तो लक्ष्मी नारायण चौधरी के पास, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री आपके कौन है? तो आपके श्री जयवीर सिंह जो आपके हैं ये पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री हैं। धर्मपाल सिंह के पास जो है पशुधन एवं दुग्ध विकास, राजनैतिक पेंशन, अल्पसंख्यक कल्याण, मुस्लिम वक्फ एवं हज तथा नागरिक सुरक्षा, ये सभी इंपॉर्टेंट विभाग आपको मिलेंगे श्री धर्मपाल सिंह के पास, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। वही हम नंद गोपाल गुप्ता, जिनको हम नंदी के नाम से भी जानते हैं, इनके पास आपको मिलेगा औद्योगिक विकास, निर्यात प्रोत्साहन, एनआरआई तथा निवेश प्रोत्साहन, ये इंपॉर्टेंट विभाग आपके मिलेंगे नंद गोपाल गुप्ता यानी कि नंदी के पास। इनको हम नंद गोपाल गुप्ता नंदी इनका पूरा नाम है। भूपेंद्र सिंह चौधरी हमारे पंचायती राज मंत्री हैं, इंपॉर्टेंट, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। भूपेंद्र सिंह चौधरी क्या हैं? तो ये पंचायती राज मंत्री हैं, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका अनिल राजभर के पास मिलेगा श्रम एवं सेवायोजन मंत्रालय और समन्वय मंत्रालय, ये आपको मिलेगा अनिल राजभर के पास। लोक निर्माण मंत्री कौन है? तो नितिन प्रसाद जो हैं ये लोक निर्माण मंत्री हैं। नितिन प्र नितिन नहीं, ये जितिन है ना, जितिन लिखा हुआ है, जितिन प्रसाद जो आपके हैं लोक निर्माण मंत्री हैं। इसके बाद राकेश सचान के पास कौन कौन सा मंत्रालय है? तो सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय आपको मिलेगा, यानी कि एमएसएमई जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, हो गया। इसके बाद खादी एवं ग्रामोद्योग हो गया, रेशम उद्योग हो गया, हथकरघा एवं वस्त्रोद्योग हो गया, ये सभी इंपॉर्टेंट जो मंत्रालय हैं आपको मिलेंगे राकेश सचान के पास, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अरविंद कुमार शर्मा के पास नगर विकास, शहरी समग्र विकास, नगरीय रोजगार एवं गरीबी उन्मूलन, ऊर्जा एवं अतिरिक्त ऊर्जा स्रोत, ये सभी इंपॉर्टेंट आपको मंत्रालय मिलेंगे अरविंद कुमार शर्मा के पास। तो यहाँ पे हम सभी कैबिनेट मिनिस्टर्स की बात कर रहे हैं, आप याद कर लीजिएगा उत्तर प्रदेश के। योगेंद्र उपाध्याय की अगर हम बात करें तो इनके पास आपको मिलेगा उच्च शिक्षा, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी जो विभाग आपका है योगेंद्र उपाध्याय के पास है। आशीष पटेल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आशीष पटेल के पास कौन सा विभाग है, तो प्राविधिक शिक्षा, उपभोक्ता संरक्षण एवं बाट माप, ये इंपॉर्टेंट विभाग आपको मिलेंगे श्री आशीष पटेल जी के पास। और इसके बाद आपके श्री संजय निषाद के पास कौन सा विभाग है, तो मत्स्य यानी कि मछली पालन जिसको हम कहते हैं, मत्स्य वाला जो विभाग आपका है यह संजय निषाद के पास है। तो इम्पॉर्टेंट जो भी आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स बन सकते थे उत्तर प्रदेश के, उनको हमने यहाँ पे देख लिया है। अब हम देखेंगे इम्पॉर्टेंट जो संगठन है उन और संस्थान है उनके अध्यक्ष और प्रमुख कौन है, उनको आइए देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के। तो मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश के वर्तमान में हैं दुर्गा शंकर मिश्र हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। दुर्गा शंकर मिश्र जो हैं ये मुख्य सचिव हैं। इसके बाद आपके उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं संजय श्रीनेत हैं। यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जिसका आपको एग्जाम देना है लेखपाल वाला, उसके अध्यक्ष वर्तमान में है प्रवीर कुमार। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष हैं प्रवीर कुमार। लोकायुक्त वर्तमान में है आपके उत्तर प्रदेश के संजय मिश्रा, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। तथा उत्तर प्रदेश के पहले लोकायुक्त कौन थे, तो विशंबर दयाल जो थे ये उत्तर प्रदेश के पहले लोकायुक्त थे, तो ये भी फैक्ट आपको साथ में याद कर लेना है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान में महाधिवक्ता कौन है, तो आप याद कर लीजिएगा अजय कुमार मिश्रा जो हैं ये वर्तमान में महाधिवक्ता हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है अजय कुमार मिश्र। इसके बाद मुख्य सूचना आयुक्त कौन है वर्तमान में, तो मुख्य सूचना आयुक्त हैं भावेश कुमार सिंह, इनके बारे में आपको याद रखना है। भावेश कुमार सिंह जो हैं वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त हैं उत्तर प्रदेश के। इसके बाद राज्य निर्वाचन आयुक्त हैं आपके मनोज कुमार, इनके बारे में आपको याद रखना उत्तर प्रदेश राज्य निर्वाचन आयुक्त जो आपके हैं मनोज कुमार हैं, इसके बारे में आपको याद रखना है। वहीं आपके जो उत्तर प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं ये कौन है, और यहाँ पे मैंने लिखा नहीं हुआ लेकिन आप याद कर लीजिएगा, उत्तर प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी आपके हैं अजय कुमार शुक्ला, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। वहीं राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष वर्तमान में उत्तर प्रदेश के हैं जस्टिस बालकृष्ण नारायण, यानी कि हमारे जो न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण हैं ये राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। इसके बाद पांचवा यानी कि पंचम राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं आनंद मिश्र, इनके बारे में आपको याद रखना है।
उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो विमला बाथम है। विमला बाथम जो है वर्तमान में उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष हैं। एससी और एसटी यानी कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष एकदम लेटेस्ट बनाए गए, इनके लेटेस्ट में एकदम अपॉइंटमेंट हुई है असीम अरुण। इससे पहले हुआ करते थे आपके राम बाबू हरित, लेकिन राम बाबू हरित की जगह पर हाल ही में असीम अरुण को जो है एससी एवं एसटी आयोग का नया अध्यक्ष बनाया गया है। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इससे पहले कौन थे? तो इससे पहले थे राम बाबू हरित। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष की। अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष वर्तमान में हैं अशरफ सैफी हैं। कौन है? तो अशरफ नहीं, अशफाक है यहाँ पे, अशफाक, अशफाक, अशफाक सैफी जो हैं ये आपके वर्तमान में अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं। तो इनके बारे में आपको याद रखना है अशफाक सैफी, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। अशरफ नहीं, यहाँ पे अशफाक है। इसके बाद हाई कोर्ट हमारा जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट, इसके मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो हमारे न्यायमूर्ति राजेश बिंदल, ये जो हैं आपकी हाई कोर्ट हमारा जो है उसके मुख्य न्यायाधीश हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, क्या नाम है इनका? तो राजेश बिंदल। और पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो उत्तर प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं जसवंत सैनी। तो ये इंपॉर्टेंट कुछ हमने संगठन और संस्थानों के प्रमुख को देख लिया उत्तर प्रदेश के। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा, आपके आने वाले एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद होगा। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को यहीं पे हम विराम देते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.